आईसीसी वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के Points Table हर गुजरते मुकाबले के बाद काफ़ी तेज़ी से बदल रहा है। इन दिनों इंग्लैंड और न्यूजीलैंड के बीच तीन मैचों की टेस्ट सीरीज खेली जा रही है, जिसके एक एक नतीजे से टेस्ट चैंपियनशिप के अंक तालिका का समीकरण बदल रहा है। आपको बता दें, सीरीज का पहला मुकाबला इंग्लैंड ने अपने नाम करके WTC की अंक तालिका में अपनी स्थिति तो बेहतर किया ही, साथ ही भारत के लिए अब टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल का क्वालिफिकेशन सिनेरियो एकदम सिंपल कर दिया है। तो आखिर न्यूजीलैंड के ऊपर इंग्लैंड की जीत से क्या बदल चुका है WTC Points Table का समीकरण और कैसे इंडियन टीम टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल के लिए कर सकती है क्वालिफाई, इस रिपोर्ट में हम आपको देंगे पूरी जानकारी। दोस्तों, इंग्लैंड और न्यूजीलैंड के बीच चल रहे तीन मैचों की टेस्ट सीरीज का पहला मुकाबला समाप्त हो चुका है, जिसमें अंग्रेजों ने पाँच विकेट से जीत हासिल की है। लॉर्ड्स में हुए टेस्ट मैच में दोनों टीमों की तरफ से जबरदस्त टक्कर देखने को मिली, लेकिन अंत में जो रूट की शतकीय पारी की वजह से इंग्लैंड आसानी से वो मैच अपनी तरफ करने में सफल हुआ। इस टेस्ट मैच की दूसरी पारी में इंग्लैंड की टीम के पूर्व कप्तान जो रूट 170 गेंदों का सामना करते हुए 12 चौके की मदद से 115 रनों की not out पारी खेले। रूट से पहले कप्तान ben stokes 110 गेंदों पर 5 चौके और 3 छक्के की मदद से चौवन रन बनाने में सफल रहे थे। इसी वजह से इंग्लैंड की टीम न्यूजीलैंड को 5 विकेट से हराने में सफल रही, जिसके बाद विश्व टेस्ट चैंपियनशिप 2021 से 23 की अंक तालिका में बड़ा बदलाव देखने को मिला है। फिलहाल WTC Points Table में पहले स्थान पर ऑस्ट्रेलिया है। कंगारुओं ने इस साइकिल में अब तक दो सीरीज खेल ली है। इस दौरान उन्होंने पांच जीत और तीन ड्रॉ अपने नाम किए हैं और उनका जीत प्रतिशत सबसे अधिक पचहत्तर का है। उसके बाद दूसरे नंबर पर इकहत्तर दशमलव चार एक प्रतिशत जीत के साथ दक्षिण अफ्रीका की टीम मौजूद है। अफ्रीकी टीम ने अब तक तीन सीरीज खेल ली है और उन्होंने उसमें पांच मैच जीते, वहीं दो मुकाबले हारे हैं और साठ अंकों के साथ दूसरे पायदान पर मौजूद हैं, जबकि सूची में तीसरे पायदान पर भारत है। टीम इंडिया ने अब तक चार सीरीज खत्म कर लिए हैं। इस दौरान भारत ने छह मुकाबले जीते, तीन हारे और दो मुकाबले ड्रॉ पर छूटे हैं। सतहत्तर अंक और अंठावन दशमलव तीन तीन का जीत प्रतिशत के साथ टीम इंडिया Points Table में तीसरे स्थान पर खड़ी है। वहीं चौथे नंबर पर पचपन दशमलव पाँच छह प्रतिशत जीत के साथ श्रीलंका की टीम है। इसके बाद पांचवें पायदान पर बावन दशमलव तीन आठ प्रतिशत जीत के साथ पाकिस्तान, छठे नंबर पर वेस्टइंडीज, सातवें नंबर पर न्यूजीलैंड और न्यूजीलैंड को लॉर्ड्स टेस्ट में हराने के बाद इंग्लैंड की टीम आखिरी से एक स्थान ऊपर उठकर आठवें पायदान पर पहुंच चुकी है, जबकि टेस्ट चैंपियनशिप अंक तालिका की लिस्ट में सबसे नीचे नौवें पायदान पर फिलहाल बांग्लादेश की टीम लटकी हुई है। ऐसे में अगर भारतीय टीम के लिहाज से बात करें तो टीम इंडिया के लिए फाइनल की राह थोड़ी मुश्किल हो गई है। आपको बता दें, फिलहाल भारत को टेस्ट चैंपियनशिप के साइकिल में इंग्लैंड से एक, बांग्लादेश से दो मुकाबले और ऑस्ट्रेलिया से चार मुकाबले खेलने हैं।
इसमें से इंग्लैंड और बांग्लादेश के साथ भारतीय टीम विदेशी दौरों पर मैच खेलेगी, जबकि ऑस्ट्रेलिया के साथ घरेलू परिस्थितियों में टीम को टेस्ट मैचेस खेलने हैं। ऐसे में भारतीय टीम को अपने बचे हुए सात मुकाबलों में से कम से कम छह मुकाबले जीतने होंगे, तभी टीम इंडिया यहाँ से फाइनल के लिए सीधे तौर पर क्वालिफाई करने में कामयाब होगी। अगर ऐसा नहीं होता है तो टीम इंडिया को फाइनल में पहुँचने के लिए बाकी मुकाबलों पर अपनी नज़र बनाए रखनी होगी और दूसरे के भरोसे फाइनल की उम्मीदें जिंदा रखनी होगी। दोस्तों, आपके हिसाब से क्या लगता है, क्या भारतीय टीम डब्ल्यूटीसी फाइनल के लिए क्वालिफाई करने में कामयाब हो पाएगी या नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए और ऐसे ही शानदार खबरों के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को। वीडियो अच्छी हो तो इसे लाइक ज़रूर करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें।